अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग बनाने वाले हैं aam raas Puri और aaloo ki bhaji. ये बेस्ट कॉम्बिनेशन है, ये बच्चे बड़ों सबको बहुत पसंद आती है और हम लोग अब बनाना शुरू कर रहे हैं। ये मैंने आठ से दस मिर्चें ली है और पाँच से छः कली लहसुन लिया है, इसको दरदरा सा पीस के ले लिया है। फिर मैंने एक पतीले में तेल डाला, उसमें थोड़ी सी राई, थोड़ा सा ज़ीरा और कड़ी पत्ता डाला और फिर उसके अंदर मैंने डाला हरी मिर्च और लहसुन का जो हमने दरदरा पीस के रखा था वो डाल दिया। जब ये थोड़ा पकने लगे तो मैंने बड़ी सा दो बड़ी गड्डी प्याज ली थी, इस तरह से मैंने इसको काट के लिया था लंबा लंबा। और ये फिर हल्दी डाल दी मैंने आधा चम्मच, नमक एक चम्मच। फिर इसमें थोड़ा सा आधा गिलास पानी डालेंगे, इसको इस तरह से पकाएंगे दो मिनट के लिए। इसको अच्छी तरह से मिक्स करते हुए पकाएंगे। फिर इसमें हम डालने वाले हैं अब आलू। आलू को मैंने उबाल के लिया था, उबाल के कट करके छोटे छोटे पीस में उसके छिलके उतार के कट करके लिया था। अब हम डाल रहे हैं आलू। आलू को भी इसके साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसको दो मिनट के लिए धीमी आंच पे ढक्कन ढक के छोड़ देंगे। दो से पाँच मिनट काफ़ी है, aaloo ki bhaji आपकी बनके रेडी हो जाती है। ये बहुत जल्दी बनने वाली recipe है। इसमें हम लोग डाल रहे हैं कोतमीर। दो मिनट के बाद जब हमने खोले तो इसमें कोतमीर डालें। फिर जब दो मिनट के बाद खोल के हमने कोतमीर डाले, उसके बाद ढक्कन ढक के फिर से हम दम पे इसको छोड़ देंगे धीमी आंच पे। और ये हमारी भाजी बन के रेडी हो गई है। देखिए इसका कलर और इसका टेस्ट तो इतना सुपर था ना। और ये हमने अब आलू aam raas बनाने की तैयारी कर रहे हैं। ये मैंने लिए थे तीन आपूस आम, इसको इस तरह से छिलका उतार के ले ली थी। छिलका उतार के लेने के बाद मैंने इसको जितना भी इसका पल्प था वो छुरी से काट काट के इस तरह से निकाल ली थी। पूरा गुठली के ऊपर से भी अच्छे से निकाल ली थी। और इसमें डाली थी आधी कटोरी, छोटी बाटी आती है ना, उससे आधी कटोरी आप लेना शक्कर। ये मैंने पीस के ली थी, आप चाहे तो डायरेक्ट भी डाल सकते हैं। मेरे पास बीटर नहीं था, अगर आपके पास बीटर है तो आप बीटर से भी बीट कर सकते हैं इसको। मैंने इसी से किया था। और अगर आपको पतला चाहिए और तो आप इसमें दूध डालना, दूध से ये बहुत tasty हो जाएगा। aam raas बन के रेडी हो गया है। अब हम आटा लेंगे। आटा मैंने आधा एक घंटा पहले ही इसको गूंद के रखा था ताकि हमारी जो पूरियाँ हैं वो अच्छी बने। मैंने इस तरह आटे को लेके इसको एक रोटी बनाई और उसमें तीन चार इस तरह कटोरी से कट्स लगा लिए। इस तरह से ही मैंने पूरे आटे को इसी तरह से रोटी बना बना के कट्स लगाए और कटोरी से आप जो शेप के बनाना चाहते हैं वो शेप के बना सकते हैं, छोटे बड़े, या फिर आप डायरेक्ट पूरी भी बना सकते हैं। छोटी छोटी लोइयाँ बना के उसे बेल के डायरेक्ट तल सकते हैं। इस तरह से मैंने इसलिए किया ताकि सारी पूरियाँ एक ही शेप की हो और एक ही साइज़ की हो, इसलिए मैंने ऐसा किया था। आप चाहे तो डायरेक्ट बना सकते हैं।
ये देखिए हमारी पूरियाँ अब तलने लगी। देखिए कितनी फूल रही हैं, बलून जैसी। इसको एक साइड से हम होने देंगे, अब दूसरे साइड पलट देंगे। इस तरह से पलट दिया हमने दूसरे साइड से। बस एक मिनट लगेगा पूरियों को तलने के लिए। इस तरह से मैंने सारी पूरियाँ तल ली थी। इसी तरह मैंने सारी पूरियाँ तल ली थी और ये मैंने aam raas और भाजी आलू की और Puri को इस तरह से सर्व किया। और ये मैंने आम को इस तरह से काट के ले लिया था और मैंने इस तरह से सर्व किया है। और आप लोग मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ये देखिए मैंने इस तरह से सर्व किया है। तो चलिए मिलते हैं अगली recipe के साथ। अल्लाह हाफिज़।